A very warm welcome to all of you to Self Selection Board, one step towards uniform. मेरा नाम है shubham varshney और आज हम बात करेंगे सेंटर स्टेट रिलेशनशिप के बारे में। ये टॉपिक आपके इंडियन ARMY, NAVY, AIRFORCE तीनों uniform को पाने में मदद करेगा to CDS, NDA, AFCAT, INET and territorial ARMY। अब जरा इसमें आगे चलें तो जो सेंटर स्टेट रिलेशनशिप है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है, legislature, administrative and financial. Legislature का मतलब होता है कानून बनाने की ताकत। अब इस कानून बनाने की ताकत में सेंटर और स्टेट कोई रिलेशनशिप निभाती है और उसके बारे में हम बात करेंगे और ये हमारी वीडियो का होगा पार्ट वन। पार्ट टू में हम बात करेंगे administrative relationship and financial relationship. अब सेंटर स्टेट रिलेशनशिप की बात करें कानून बनाने के अंदर तो ये मेंशन कर रखा है आर्टिकल 245 से 255 के अंदर। ये पार्ट 11 है एंड इसमें चार बातों के बारे में बात की गई है। पहला है टेरिटोरियल एक्सटेंट, दूसरा है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लेजिस्लेटिव सब्जेक्ट, तीसरा पार्लियामेंट्री लेजिस्लेशन एंड चौथा है central control over state legislation. इनका मतलब क्या है, मैं पहले आपको टेरिटोरियल एक्सटेंट का मतलब मोटा मोटा समझाता हूँ। टेरिटोरियल एक्सटेंट मतलब होता है हिंदुस्तान का एक पूरा एम्पायर है, ये आप देख रहे हैं कन्याकुमारी से, सॉरी कन्याकुमारी से कश्मीर तक। तो इस पूरे एम्पायर में हमारी जो सरकार है, स्टेट और सेंटर, नियम बना सकती हैं। अब वो कैसे कैसे बनाएँगी उस बारे में बात करते हैं। तो टेरिटोरियल एक्सटेंट में मान लो हमारे प्रधानमंत्री ऑनरेबल, तो उन पे ताकत है कि हिंदुस्तान में वो कहीं भी कोई भी नियम बना सकते हैं। मतलब उन्होंने अगर मान लो अभी ट्रिपल तलाक का नियम बना दिया तो ट्रिपल तलाक का नियम पूरे देश पे लागू होगा, मतलब कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक। इसके बाद अगर मान लो स्टेट गवर्नमेंट कोई नियम बनाती है तो स्टेट गवर्नमेंट में इतनी ताकत है कि वो जो स्टेट है पर्टिकुलर उसमें बना सकती है। फॉर एग्जांपल उत्तर प्रदेश है तो आदित्यनाथ योगी ने कोई नियम बना दिया तो वो खाली उत्तर प्रदेश का नियम होगा, वो मध्य प्रदेश पे लागू नहीं हो सकता। तीसरी बात होती है extra territorial legislation. Extra territorial legislation मतलब क्या होता है, उसमें दो बातें आती हैं, जैसे लक्षद्वीप, पौंडीचेरी, इन पे भी वो नियम बना सकते हैं, ठीक। एंड मान लो कोई इंडियन सिटीजन है, वो बाहर रह रहा है, देश के बाहर रह रहा है, तो उसने सिटीजनशिप गिव नहीं की है, वो अभी भी इंडिया का सिटीजन है, तो उसके लिए कोई कानून अगर बनना है तो वो इंडिया की सरकार बना सकती है, उस पर कोई रोक टोक नहीं है। अगला है प्रेसिडेंट कैन मेक रेगुलेशन। अगर प्रेसिडेंट को लगता है कि कोई रेगुलेशन बनना चाहिए तो वो रेगुलेशन बना सकते हैं। एंड आखिरी दो बातें हैं कि पार्लियामेंट शेड्यूल एरिया में या ट्राइबल एरिया में कोई नियम नहीं बना सकते। मतलब देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कुछ ताकतें दे रखी हैं स्पेशली गवर्नर को। वो क्या है कि कुछ ट्राइबल एरिया है जैसे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में या छत्तीसगढ़ वाले पार्ट में, तो उन ट्राइबल एरिया को या शेड्यूल एरिया को सेंट्रल गवर्नमेंट कोई नियम नहीं बना सकती। फॉर एग्जाम्पल मोदी जी कल कह दें कि सारे के सारे जंगल काट दो, तो ये नहीं हो सकता, इट इज नॉट पॉसिबल। अगर गवर्नर कह दे कि सारे के सारे जंगल काट दो तो हो जाएगा। तो ये आपको बात समझनी होगी।
आगे चलते हैं, अगला होता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लेजिस्लेटिव सब्जेक्ट। अब ये जो मैंने आपको कानून बताए हैं ये कैसे पता लगेगा कि किसके अंडर कौन कौन से हैं, तो ये इन तीन पार्ट में डिवाइडेड है, union list, state list, concurrent list. अब क्या है, यूनियन लिस्ट वो सब्जेक्ट मैटर्स होते हैं जिनके अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट नियम बना सकती है। स्टेट लिस्ट वो सब्जेक्ट मैटर होते हैं जिनमें स्टेट गवर्नमेंट नियम बना सकती है, एंड कॉन्करेंट लिस्ट वो होते हैं जिनमें दोनों सरकारें, मतलब सेंटर और स्टेट दोनों नियम बना सकती हैं। अब जरा इसको समझे तो जो आई मीन सेंटर पे है उन पे ताकत है defence, banking, currency, atomic energy, insurance, communication etcetera, main यही है। अब डिफेंस में एग्जांपल आपने देखा होगा कि अगर ब्रह्मोस मिसाइल बनानी है तो वो किसका डिसीजन होगा, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा। करेंसी के अकॉर्डिंग कोई नियम बनाना, जैसे अभी हुआ था डिमोनेटाइजेशन हुआ था, तो वो किसने बनाया, सेंटर ने बनाया। स्टेट नहीं कह सकता आज मैं सौ पांच सौ के नोट बंद कर रहा हूं, ये नहीं हो सकता, it is not possible. Atomic energy के ऊपर कोई अगर नियम बनाना है तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट का काम है। कम्युनिकेशन के ऊपर कुछ बनाना है तो सेंट्रल गवर्नमेंट का काम है। जैसे अभी फाइव जी आने वाला है तो फाइव जी की जो बैंडविड्थ अभी बेचने का काम होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में होगा, ना कि स्टेट गवर्नमेंट के। उसके बाद आता है स्टेट लिस्ट। स्टेट लिस्ट में क्या होता है कि जो स्टेट के मैटर्स होते हैं जैसे पुलिस, पब्लिक हेल्थ, सैनिटेशन, वो स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में होते हैं। उसमें सीएम देगा अपना इंटरवेंशन कि देखो यहाँ पर ऐसा होना चाहिए। आपने सुना होगा Maharashtra police, Punjab police, Delhi police, तो वो पर्टिकुलर अलग अलग नाम क्यों दे रखे हैं, क्योंकि वो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आते हैं। हम ARMY का नाम, नाम क्यों देते हैं, Punjab army, Madhya Pradesh army, Maharashtra army, नहीं, ARMY जो है इंडियन ARMY वो पूरे इंडिया की है, पूरे देश की है, इसलिए वो आता है सेंट्रल लिस्ट के अंदर। अब होता है कॉन्करेंट लिस्ट। कॉन्करेंट लिस्ट क्या होता है, इसमें दोनों बना सकते हैं नियम, जैसे डाइवोर्स, ड्रग्स, मैरिज, पॉपुलेशन। अब मैं आपको मैरिज का एक नियम बताता हूं। मैरिज में ऐसा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने मान रखा था कि जो हिंदू लॉ है उसके अंदर सिख भी और हिंदू दोनों आते हैं, बट दिल्ली गवर्नमेंट को लगा ये गलत है, क्योंकि जो सिख हैं वो एक अलग रिलीजन है और हिंदुइज्म एक अलग रिलीजन है, तो इन दोनों के लिए अलग लॉ बनने चाहिए शादी के लिए। यहां तक आपको बात समझ में आ गई होगी। अब इनमें कुछ छोटी-छोटी बातें वो आपको याद रखनी बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें जो सबसे पावरफुल लिस्ट होती है वो होती है यूनियन लिस्ट, फिर होती है कॉन्करेंट लिस्ट, उसके बाद होती है स्टेट लिस्ट। क्या कहने का मतलब है, फॉर एग्जाम्पल यूनियन को कुछ लग रहा है कि स्टेट मैटर में भी कंफ्लिक्ट हो सकता है अगर मैं नियम बना दूं तो, और स्टेट इस पे अपोजिशन करता है नहीं आप नियम नहीं बना सकते, तो यूनियन पे ताकत है कि ओवर रूल कर दे स्टेट को कि नहीं इस पे नियम बनेगा, ये देश की रिक्वायरमेंट है और इसको इंप्लीमेंट होना ही होगा। यहां तक आपको बात समझ में आ गई। अगर मान लो, मान लो कोई एक ऐसा मैटर है जो कि कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर है, फॉर एग्जाम्पल हो गया मैरिज। अब मान लो दिल्ली गवर्नमेंट ने जो मैंने आपको बताया था सिख और हिंदुओं के लिए अलग-अलग लॉ बनने चाहिए, ये दिल्ली गवर्नमेंट का मानना था, तो यहाँ पर यूनियन कह सकता है नहीं ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ देश में अभी इस चीज की जरूरत नहीं है, जो सिख की शादी है वो under Hindu law, law of conduct के अंदर ही आएगी, तो यहाँ पर यूनियन की पावर ज्यादा है। अब आखिरी है कॉन्करेंट एंड स्टेट लिस्ट। अब अगर कॉन्करेंट एंड स्टेट लिस्ट की बात करें, फॉर एग्जांपल कॉन्करेंट लिस्ट में कोई मैटर आ जाता है, एग्जांपल हो गया डाइवोर्स। अब ट्रिपल तलाक की बात हो गई, ठीक। अब ट्रिपल तलाक में बंगाल कह देता है कि ट्रिपल तलाक सही नहीं है क्योंकि ये मैटर हमारे कॉन्करेंट लिस्ट में आता है तो हम इस पर कानून बना सकते हैं। यूनियन कह सकता है कि आप इस पे मैटर पे कानून बना सकते हो पर हम ज्यादा ताकतवर हैं, तो यहाँ पर भी ये बाउंस बैक कर सकता है। तो आपके सामने एक बात क्लियर हो गई होगी कि जो सबसे वीक अथॉरिटी है एग्जीक्यूटिव में जो कि कानून बना सकती है वो है स्टेट लिस्ट। बाकी इन सबके ऊपर कॉन्करेंट लिस्ट और यूनियन लिस्ट है। मतलब यूनियन लिस्ट ने अगर कोई कानून बना दिया तो उसको सरपास नहीं कर सकती स्टेट लिस्ट या कॉन्करेंट लिस्ट। यहां तक आपको बात क्लियर हो गई होगी। अब देखिए बात करते हैं यूनियन लिस्ट में आज की तारीख में 100 सब्जेक्ट, स्टेट लिस्ट में 61 एंड कॉन्करेंट लिस्ट में 52। इनमें पहले थे 97, 66 एंड 47। ये बात आपको भी याद रखनी है, छोटी सी बात है। अब आते हैं parliamentary legislation in the state field. इसका क्या मतलब है? देखिए दो हमारे पास पार्लियामेंट है, एक है स्टेट में, एक है सेंटर में। अब सेंटर स्टेट के ऊपर ओवर रूल कर सकता है, कैसे? मान लो राज्यसभा टू थर्ड मेजोरिटी दे दे कि भाई अभी स्टेट का कोई भी कानून नहीं चलेगा, अभी सिर्फ सेंटर का कानून चलेगा, तो यहां पर राज्यसभा के इस कानून के ऊपर अब सेंटर कोई भी कानून बना सकती है। फिर होता है नेशनल इमरजेंसी। नेशनल इमरजेंसी जैसे इंदिरा गांधी का टाइम, इंदिरा गांधी के टाइम में ऐसा हो रहा था, और आपने अपने बड़े बुजुर्गों से भी सुना होगा कि इंदिरा गांधी जो कह देती थी वो अब स्टेट में भी होता था, सेंटर में भी होता था, हर जगह होता था। उसके बाद होता है जब स्टेट कुछ रिक्वेस्ट कर दे, मतलब फॉर एग्जाम्पल उत्तर प्रदेश की सरकार ने कहा कि एक काम करिए सेंटर जी कि आप हमारे लिए एक नियम बना दो, कोई भी। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने कहा मैरिज के ऊपर एक नियम बना दो, तो उन्होंने ये पावर दे दी सेंटर को, तो ये बन जाएगा। पर ये खाली स्टेट की रिक्वेस्ट पर है, अगर स्टेट चाहे तो। अगला है इंप्लीमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल एग्रीमेंट। अगला है इंप्लीमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल एग्रीमेंट। अब बात करते हैं NDA की। अब NDA में होते हैं फॉरेन कैडेट्स। फॉरेन कैडेट्स कौन से? अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान। अब सोच के देखो किसी देश का सिपाही पुणे जैसी शहर में आ रहा है जो कि महाराष्ट्र के अंदर है, और महाराष्ट्र आता है स्टेट गवर्नमेंट के अंदर, तो स्टेट गवर्नमेंट पे राइट होनी चाहिए ना, पर ऐसा नहीं है, सेंटर पे राइट है, क्योंकि वो इंटरनेशनल एग्रीमेंट के अंडर हमने बात कर ली है किसी देश से कि हाँ हम आपकी मदद करेंगे, और कॉन्स्टिट्यूशन ने ऐसे राइट दे रखी है कि हाँ सेंटर पे पावर है कि अगर कोई इंटरनेशनल एग्रीमेंट बन रहा है और हमें किसी स्टेट में कोई चीज में बदलाव लाना पड़ रहा है उस इंटरनेशनल एग्रीमेंट को पूरा करने के लिए, तो हम ऐसा कर सकते हैं। अगला है प्रेसिडेंट रूल। अब आपको पता होगा जम्मू एंड कश्मीर में प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है अभी बहुत टाइम से, वहां पर सरकार नहीं है, तो प्रेसिडेंट क्या करते हैं, वहां पर अपने अकॉर्डिंग नियम बना सकते हैं अगर उन्हें जरूरत पड़ रही हो। अब मैं इनको पांचों को समराइज करता हूं क्या मतलब था, कंफ्यूज ना हो जाए आपको। राज्यसभा अगर टू थर्ड मेजोरिटी दे दे कि आप कानून बना लो, तो सेंटर पे पावर है कि स्टेट को ओवर रूल कर दे और कानून बना दे। दूसरी है नेशनल इमरजेंसी, इंदिरा गांधी का टाइम। तीसरा है when state make a request, अगर उत्तर प्रदेश रिक्वेस्ट करे सेंटर से कानून बनाने के लिए तो वो कर सकती है। तीसरा है इंप्लीमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल एग्रीमेंट, अगर कोई जरूरत है देश की इंटरनेशनल एग्रीमेंट में किसी स्टेट में कुछ काम करने की या बदलाव लाने की, तो सेंटर वो कर सकती है। लास्ट है president rule. Jammu and Kashmir जैसा एग्जांपल है कि जम्मू एंड कश्मीर में प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है from more than 6 to 8 months, तो वहां पर प्रेसिडेंट पे ताकत है कि वहां पर कोई नियम बना दे अगर स्टेट में स्टेबिलिटी या पीस को लाना है तो। आगे चलते हैं। अब देखिए यहां पर आपको समझना होगा कि सेंट्रल का कंट्रोल होता है कुछ लेजिस्लेशन के पार्ट में। अब वो कैसे है, देखिए मान लो गवर्नर है किसी स्टेट का, फॉर एग्जांपल यूपी का, और उसने ना कोई बिल रिजर्व कर दिया कि रोक दिया, तो वो उसके पे ताकत है कि वो रोक सकता है। अब गवर्नर को किसने अपॉइंट किया है, प्रेसिडेंट ने, तो वो इनडायरेक्टली किसका पार्ट हो गया, सेंटर का। ये बात आपको समझ में आ गई। दूसरी बात है कि मान लो स्टेट ने किसी बात पे कोई बिल बना दिया और उस बात पे ये बात लग रहा है कि प्रेसिडेंट की अप्रूवल लेनी होगी, तो गवर्नर क्या करेंगे, उस बिल को प्रेसिडेंट पास पास कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल यहां पर बिल बंगाल ने पास किया कि हम ना जो ट्रेडिंग है उस पर बैन कर रहे हैं, बंगाल में कोई ट्रेडिंग नहीं होगी, कोई व्यापार नहीं हो सकता। तो अब गवर्नर इस बिल पे साइन करने से पहले प्रेसिडेंट का अप्रूवल लेंगे और प्रेसिडेंट जब साइन करेंगे कि यहां पर ये बिल पास हो सकता है, तभी ये बिल आगे इंप्लीमेंट होगा, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी इसे इंप्लीमेंट करा सकती है। अब इसके बाद होता है तीसरी बात, मतलब मनी बिल या फाइनेंशियल बिल या फाइनेंशियल इमरजेंसी, ये तीन चीजें, money bill, budget and financial emergency, इन तीनों पे अगर गवर्नर को लग रहा है कि कुछ गड़बड़ है और मुझे प्रेसिडेंट की ओपिनियन चाहिए, तो वो जाकर पहले प्रेसिडेंट से ओपिनियन लेंगे। अब इस वक्त जब ओपिनियन लेंगे तो गवर्नर के हाथ में ये नहीं है कि वो बिल अब वापस ले ले प्रेसिडेंट के हाथ से, नहीं हो सकता। प्रेसिडेंट के अब बिल में हाथ में बिल आ गया है तो जब तक आप वो अप्रूव नहीं कर देते या उसे खारिज नहीं कर देते तब तक आगे कोई एक्शन नहीं हो सकता। ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। अगर हम आगे चलते हैं तो आते हैं हम एमसीक्यू पे। पहला क्वेश्चन है, which of the following subjects come under the central government. इनमें से कौन सा सब्जेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आता है? वो है बैंकिंग। आपको ध्यान होगा डिमोनेटाइजेशन हुआ था, वो एक बैंकिंग का एक प्रोसीजर का पार्ट है। 1000 और 500 के नोट वापस कलेक्ट करने थे, वो बैंकिंग का एक पार्ट है, तो आपको ऐसे याद रखना होगा ऐसे। अगला है, how many topics are currently covered in a concurrent list. इस सवाल का जवाब आपको पता ही होगा, 52 है यहाँ पर, मैंने आपको पढ़ाया था, अर्लियर थे 47, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। Which subjects come under the concurrent list, इनमें से कौन सा सब्जेक्ट कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर आता है? तो वो है A, newspaper. Freedom of press जो होती है वो कॉन्करेंट लिस्ट का पार्ट होता है कि स्टेट गवर्नमेंट भी कोई न्यूज़पेपर पे बैन लगा सकती है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी लगा सकती है। आगे चलते हैं, which of the following is not match correctly, इनमें से कौन सी बात करेक्टली मैच नहीं है? तो आंसर है सी, कॉन्करेंट लिस्ट।
अगला है in which part of the Indian constitution central state relationship are mentioned, वो है पार्ट 11। ये होता है वीडियो का एंड। ये सारे क्वेश्चंस मैंने इन किताबों से लिए थे, advance objective general knowledge and 10,000 MCQ general studies. ये किताब आपके पास होनी बहुत जरूरी है। यूपीएससी अपने क्वेश्चन रिपीट नहीं करता, वो कंसेप्ट रिपीट करता है। तो आपने अगर देखा डिमोनेटाइजेशन की बात हुई है तो डिमोनेटाइजेशन किसका पार्ट होगा, तो आप कट से बता दोगे सेंटर का, पर वो कहेगा बैंकिंग किसका पार्ट होगा, तो आपके दिमाग में कंफ्यूजन आएगा किसका पार्ट होगा। तो वो चीजें जो पता लगेंगी वो इन किताबों से पता लगेंगी कि ये किताबें कवर करती हैं सभी एग्जाम्स के पास्ट ईयर क्वेश्चंस। तो आपको एक ही कंसेप्ट कई फॉर्म में आपके सामने प्रेजेंट होगा, तो आपका दिमाग तेज चलेगा। तो इन बुक्स को जरा आप रेफर करें। इसमें एक और किताब है ऑब्जेक्टिव जनरल नॉलेज, ये भी सभी एग्जाम्स को कवर करती है, यूपीएससी, SSB एंड सभी पास्ट ईयर जहां पर जीएस आती है। तो ये होता है वीडियो का एंड। वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, और बहुत ही अच्छी लगी तो खाने पे इनवाइट करें। मैं लेता हूं आपसे विदा। मेरे लिए कोई मैसेज हो तो हैशटैग varshney करके कमेंट बॉक्स में टाइप करें। जय हिंद, मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में।